हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट समीर। आज की जो वीडियो होगी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। बेसिकली आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से आप Loan Agent या फिर बैंक के जो पार्टनर हैं, को पार्टनर, वो आप किस तरह से बन, बन सकते हैं। साथ ही साथ किस तरह से फाइनेंशियल सेक्टर में कुछ छोटी सी चीज़ करके, एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप किस तरह से हज़ारों रुपए घर बैठे ईज़िली कमा सकते हैं। साथ ही साथ दूसरों को लोन दिलाकर, चाहे वो लोन हो, चाहे कार्ड हो, चाहे Bank account ओपनिंग हो, चाहे इस तरह की कोई और अदर सर्विसेज जो कि बैंक से रिलेटेड होती है, उसमें किस तरह से अपने आप पैसे बना सकते हैं, किस तरह से अपना commission बना सकते हैं। आज के टाइम पे अगर पर्सनल लोन या क्रेडिट कार्ड की मैं बात करता हूँ, हर घर में, हर फ्रेंड सर्कल में यूज़ किया जाता है। इस टॉपिक को हर कोई जानता भी है कि हर कोई आफ्टर 18 में क्रेडिट कार्ड बनवाना चाहता है। अगर आप मेट्रो स्टे-, मेट्रो स्टेशन पे जाएंगे या पेट्रोल पंप पे जाएंगे, सो आपने काफ़ी सारे ऐसे बंदे देखे होंगे जो आपको कार्ड बनाने के लिए अप्रोच करते हैं। वो डायरेक्टली कंपनी से एग्जीक्यूटिव होते हैं। ज़्यादातर आपने एसबीआई के बंदे आपने देखे होंगे, वॉलंटियर होते हैं जो कि आपको अप्रोच करते हैं कि आप एसबीआई का क्रेडिट कार्ड बनवाएं या फिर आप लोन लें या फिर अदर फैसिलिटी से आप, आप अवेल करें। सो एक ऐसी स्कीम, एक ऐसी वीडियो, एक ऐसी इन्फॉर्मेशन, एक ऐसा ऐप मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ। उसके थ्रू एक सारी इन सारी चीज़ों को आप एक तरह इन, एक जगह ही इनरोल कर सकते हैं, उन सभी चीज़ों का एक जगह बेनिफिट उठा सकते हैं। अब उन चीज़ों का क्या फ़ायदा होने वाला है, सबसे पहले आप ये सुनिए कि क्या-क्या आपको फ़ायदा होता है। सबसे पहले शुरुआत करूँगा क्रेडिट कार्ड से। जो चीज़, जो ऐप मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उस ऐप के थ्रू या उस आपके थ्रू, उस आपके लिंक के थ्रू, अगर किसी भी पर्सन के थ्रू आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड सर्कल में कोई भी पर्सन अगर क्रेडिट कार्ड बनाता है और उनका क्रेडिट कार्ड अगर अप्रूव हो जाता है, अगर वो अगर एसबीआई का होता है, तो उस सिनेरियो में आपको डायरेक्टली फ्लैट अठारह सौ पचास रुपये प्रोवाइड किए जाएंगे। अगर किसी भी रीज़न की वजह से उस सेकंड पर्सन का जो कार्ड है वो अप्रूव नहीं हो पाता है, सो उस सिनेरियो में आपको पच्चीस रुपये प्रोवाइड किए जाएंगे। दोनों हाथ आपके घी में रहने वाले, चाहे बंदे का अप्रूव हो चाहे ना हो। अगर अप्रूव होता है सो वेल एंड गुड है, क्योंकि अठारह सौ पचास रुपये एक काफ़ी अच्छा अमाउंट होता है जो कि आप कहीं पे भी ईजिली यूटिलाइज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ डायरेक्टली एक अर्निंग पॉइंट होता है, मनी के तौर पे, पैसे के तौर पे आपको डायरेक्टली Bank account में ट्रांसफ़र किया जाएगा, ना कोई वाउचर ना कोई स्कीम के थ्रू आपको दिया जाएगा। अब ये सिर्फ मैं एसबीआई का आपको बता रहा हूँ, एसबीआई के में एसबीआई का हो जाता है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का अगर क्रेडिट कार्ड आपके थ्रू बनवाया जाता है, सो उस सिनेरियो में आपको बाईस सौ पचास रुपये मिलते हैं। बजाज का किया जाएगा तो दो हज़ार रुपये। मीन्स इस तरह के काफ़ी सारे क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन आपको दिए जाते हैं, राइट। अब इसके अलावा अगर हम बात करता हूँ पर्सनल लोन पे आते हैं। पर्सनल लोन बेसिकली दो तरह से वर्क करता है, या तो आप फ्लैट अमाउंट ले लीजिए या फिर commission. कुछ बैंक आपको फ्लैट अमाउंट प्रोवाइड करते हैं कि नेक्स्ट पर्सन चाहे कितना ही अमाउंट का लोन ले, आपको एक सर्टेन फ्लैट अमाउंट प्रोवाइड किया जाता है। For an example Indus bank की अगर हम बात करता हूँ, इंडस बैंक अगर आपके लिंक के थ्रू, आपके थ्रू कोई भी पर्सन इंडस बैंक से लोन लेता है, चाहे वो पचास हज़ार का हो, बीस हज़ार का हो, एक लाख का हो, दो लाख का हो, पर आपको directly three thousand eight hundred rupees आपको डायरेक्टली बैंक में आपको क्रेडिट किए जाएंगे तीन हज़ार आठ सौ रुपये, जो कि का, काफ़ी अच्छा अमाउंट है। इस तरह से अदर्स भी आ जाते हैं। जैसे बजाज में अगर हम बात करता हूँ कि बजाज भी लोन प्रोवाइड करता है, बजाज फिनसर्व, उस सिनेरियो में आपको one point two five percent का commission आपको प्रोवाइड किया जाएगा, राइट। होम क्रेडिट की अगर हम बात करता हूँ one point four five percent, एक काफ़ी सुनने में परसेंटेज छोटा लग रहा है, पर जब आपको मिलेगा एक काफ़ी अच्छा होता है, राइट। सो इस तरह के काफ़ी सारे आ जाते हैं। बिजनेस लोन की अगर हम बात करते हो तो बिजनेस लोन में भी आपको परसेंटेज प्रोवाइड की जाती है। साथ ही साथ मोबाइल Recharge पे, मोबाइल Recharge पे भी आपको कुछ अमाउंट या कुछ commission आपको प्रोवाइड किया जाता है। Mobile recharge in the sense अगर आप बिजली का बिल भरते हैं तो उस सिनेरियो में आपको अमाउंट दिया जाएगा। अगर आप Recharge करते हैं तो उस सिनेरियो में डायरेक्टली दो परसेंट का commission आपको दिया जाता है। इस तरह से जो अदर एप्लीकेशन है, जैसे मोबाइल से आप जब पेमेंट करते हैं, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, मोबीक्विक, फ्री चार्ज, इस तरह से पैसे गेन करती है। अगर कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन आपको दो परसेंट दे रही है तो आप खुद सोच के देखिए उनको डायरेक्टली बैंक से कितना अच्छा अमाउंट में मिलता होगा, परसेंटेज में अमाउंट मिलता होगा। पर दो परसेंट भी कोई बुरा अमाउंट नहीं है, ना से हाँ बहुत अच्छी बात होती है। इस तरह से मल्टीपल सेक्टर्स दिए हुए और ऑलमोस्ट दस सेक्टर यहाँ पे दिए हुए हैं। First of all credit card को हो जाता है, आज के टाइम में हर कोई बंदा क्रेडिट कार्ड बनवाना चाहता है, आपके पास खुद क्रेडिट कार्ड होंगे। दूसरा पर्सनल लोन या फिर इंस्टेंट लोन, कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपने इस चीज़ के लिए अप्लाई ज़रूर करा होगा। काफ़ी लोग मज़े में करते हैं, काफ़ी बंदों को एक्चुअली में नीड होती है, काफ़ी बंदे कुछ ना कुछ नई यूनिक चीज़ों को अप्लाई करने के लिए, ट्राई करने के लिए इन चीज़ों को ट्राई करते हैं, राइट। इसके अलावा कोई बात करता हूँ, Bank account अगर आप ओपन कर, करवाते हैं किसी का, अपना करते हैं, अपने घर में किसी का करवाते हैं, अपने फ्रेंड सर्कल में किसी का करवाते हैं, आपने काफ़ी बार देखा होगा कि आपको फ्री में Bank account से जरूर खुल जाता है, पर उसके बदले में आपको एक रुपये नहीं मिलता, उसके बदले में आपको उल्टा Bank account में पैसे जमा करने पड़ते हैं। पर आज की वीडियो में अगर आप कुछ भी कुछ सिलेक्टेड बैंक्स के अगर आप Bank account खुलवाते हैं, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये नहीं कि बेकार बैंक बता रहा हूँ जो अभी आपने सुने नहीं होंगे, ऐसे ऐसे बैंक के नाम मैं आपको बताऊँगा, आप नाम सुन के हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले यस बैंक, कोटक, इंडस और एक्सिस, इस तरह के बैंक्स में, और इसके अलावा और काफ़ी सारे बैंक हैं, मैं सभी बैंक के नाम नहीं बता रहा हूँ या फिर हर चीज़ नहीं बता रहा हूँ। वीडियो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि शॉर्ट से शॉर्ट रखूँ। आपको अमाउंट दिया जाता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप एक्सिस में किसी का Bank account खुलवाते हैं डिजिटली, उसमें आपको साढ़े सात सौ रुपये तक आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। इंडस में ढाई सौ रुपये तक प्रोवाइड किए जाते हैं। कोटक में ढाई सौ से तीन सौ रुपये के बीच का दो सौ पचहत्तर रुपये आपको प्रोवाइड किया जाता है। येस बैंक में चार सौ रुपये दिए जाते हैं। बैंक हर कोई खुलवाना चाहता है, कोई फ्रॉडबाजी नहीं होती। एक्चुअली मैं जेन्युइन चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। चलो एक चीज़ के लिए मान लेते हैं कि क्रेडिट कार्ड को हो सकता है कोई जल्दी से ना बनवाए, लोन जल्दी से ना ले, पर Bank account आप चाहे तो दस Bank account खोल लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई हमारे क्रेडिट कार्ड या किसी भी तरह का कोई फ़र्क हम पे पेनल्टी नहीं लगती। अब एक चीज़ आप खुद सोच के देखिए, इतनी सारी फैसिलिटी एक जगह एक एप्लीकेशन पे घर बैठे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी बात है, राइट। सो वो चीज़ आप प्लीज़ यूज़ करें। ऐप का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका प्रोवाइड कर रहा हूँ। साथ ही साथ ऐप का जो नाम है वन कोड एप्लीकेशन का नाम है, मैं आपको डिटेल शेयर कर रहा हूँ, स्क्रीनशॉट भी आपको दिखा रहा हूँ ताकि एग्जैक्ट आपको यकीन हो सके, राइट। सो अगर वीडियो पसंद आती है सो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके साथ आपके फ्रेंड सर्कल में भी जो इन्फॉर्मेशन है वो पूरी की पूरी सेपरेट हो सके सबके साथ। सो फ़िलहाल के लिए मैं आपसे लूँगा अलविदा, मिलूँगा नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ।